दोस्तों, आज के इस वीडियो में अपन बात करेंगे Senior Citizen Saving Scheme के बारे में। ये स्कीम क्या है, कौन-कौन इसमें पैसा इन्वेस्ट कर सकता है, मिनिमम और मैक्सिमम डिपॉजिट की क्या लिमिट है, और भी क्या इसके फीचर्स हैं, इंटरेस्ट रेट क्या मिलता है और इनकम टैक्स के अंदर आपको क्या बेनिफिट देखने को मिल जाते हैं। और साथ ही बात करेंगे कैसे आप स्कीम में पैसा इन्वेस्ट करके 8.5% से भी ज़्यादा का रिटर्न कमा सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश, आप देख रहे हैं banking Baba यूट्यूब चैनल। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करें कौन-कौन इसमें अपना अकाउंट ओपन करवा सकता है, तो कोई भी रेजिडेंट इंडियन अपना अकाउंट ओपन करवा सकता है जिसकी एज जो है वो 60 साल से अधिक होनी चाहिए। सिंगल अकाउंट ओपन करवाना चाहें तो सिंगल अकाउंट ओपन करवा सकते हैं, जॉइंट अकाउंट ओपन करवाना चाहें तो जॉइंट अकाउंट की भी फैसिलिटी मिल जाती है, हस्बैंड और वाइफ मिलकर जॉइंट अकाउंट ओपन करवा सकते हैं। एक पर्सन कितने अकाउंट ओपन कर सकता है इसकी भी कोई लिमिट नहीं है, लेकिन मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट करने की जो लिमिट है वो है 15 लाख रुपए। तो सपोज आपने एक अकाउंट में 5 लाख इन्वेस्ट कर दिए तो आप 10 लाख और इन्वेस्ट कर सकते हैं, या फिर आपने एक अकाउंट में 15 लाख इन्वेस्ट कर दिए तो आप दूसरा अकाउंट ओपन नहीं करवा सकते जब तक वो अकाउंट पूरा नहीं हो जाता है। और मिनिमम डिपॉजिट की बात करें तो एक हज़ार रुपये इन्वेस्ट करके भी आप अपना अकाउंट ओपन करवा सकते हैं। इंटरेस्ट रेट की बात करें तो 7.4% का इंटरेस्ट आपको इस स्कीम में देखने को मिल जाएगा, यानी कि 1 लाख रुपए आप जमा करवाते हैं तो क्वार्टरली बेसिस पर जितना भी इंटरेस्ट बनेगा वो आपको पे कर दिया जाएगा। जो इंटरेस्ट होगा वो 7.4% की रेट से कैलकुलेट किया जाएगा, यानी कि हर क्वार्टर जो भी इंटरेस्ट बनेगा वो आपको पे कर दिया जाएगा। आपको एक टाइम में पैसा इन्वेस्ट करना होगा और 5 साल तक की ये स्कीम है, यानी कि एक बार आपने पैसा इन्वेस्ट किया तो हर क्वार्टरली आपको इस पे जो भी इंटरेस्ट बनेगा वो पे कर दिया जाएगा और स्कीम खत्म हो जाती है 5 साल के बाद में तो वो पैसा जो है आपका वापस आपको मिल जाएगा। 5 साल के बाद में आपके पास एक ऑप्शन और होता है, आप इस स्कीम को एक्सटेंड करवा सकते हैं 3 सालों के लिए, लेकिन आज से 5 साल बाद जो रेट होएगी इंटरेस्ट की वो रेट ही एप्लीकेबल होएगी एक्सटेंडेड पीरियड में, यानी कि आगे के 3 साल में जो इंटरेस्ट रेट होएगी वो आज आप पता नहीं कर सकते हैं। 5 साल बाद जो इंटरेस्ट रेट होएगी वो ही आपको एक्सटेंड करने को मिलेगी अगर आप एक्सटेंड करवाना चाहते हैं तो। अगर नहीं चाहते हैं तो 5 साल बाद आप अपना पैसा निकाल सकते हैं। इनकम टैक्स में क्या-क्या बेनिफिट मिलते हैं उसकी बात करें तो जिस साल में भी आप अपना पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं उस साल में आपको 1.5 लाख रुपए तक की डिडक्शन मिल जाती है सेक्शन 80 सी के अंदर। उसी के साथ साथ जो भी आपकी इंटरेस्ट इनकम होती है हर साल की, वो इंटरेस्ट इनकम टोटल 50,000 रुपए तक एग्जेम्प्ट होती है, यानी कि 50,000 रुपए तक की इंटरेस्ट इनकम टैक्स फ्री होती है, उसके ऊपर कोई भी टैक्स नहीं लगता है सेक्शन 80 टी टी बी के अकॉर्डिंग सीनियर सिटीजन के लिए। अब बात करते हैं Senior Citizen Saving Scheme में पैसा इन्वेस्ट करके कैसे आप 8.5% का इंटरेस्ट कमा सकते हैं, तो उसको समझते हैं एक एग्जांपल की मदद से। सपोज आपके पास 1 लाख रुपए हैं, आपने उस 1 लाख रुपए को इस स्कीम में इन्वेस्ट कर दिया, आपको इंटरेस्ट मिलेगा 7.4% का, यानी कि एक साल का 7400 रुपए हर क्वार्टरली आपको पे किया जाएगा, यानी कि 1850 रुपए आपको 4 बार साल में पे किया जाएगा। टोटल इंटरेस्ट जो इस स्कीम का बनेगा 5 साल का वो हो जाएगा सैंतीस हजार रुपए का। अब 1850 आपको जो इंटरेस्ट मिल रहा है हर क्वार्टरली, उस इंटरेस्ट अमाउंट को आपको Post Office की आरडी अकाउंट में जमा करवा देना है। हर महीने आरडी अकाउंट में आपको पैसा जमा करवाना होता है, वहां पर आपको इंटरेस्ट मिलता है 5.8% का। ये भी आपको 5 साल के लिए ओपन करवा लेना है। जो आपको क्वार्टरली बेसिस पर साढ़े अठारह सौ रुपये का इंटरेस्ट मिल रहा है उसको 3 हिस्सों में डिवाइड करके छह सौ सत्रह रुपये लगभग होता है, लेकिन Post Office RD अकाउंट में आप राउंड फिगर 10 में ही पैसा जमा करवा सकते हैं। तो छह सौ दस रुपये आपको हर महीने Post Office के आरडी अकाउंट में जमा करवा देना है अगले 60 महीनों तक। यानी कि जो इंटरेस्ट आपको Senior Citizen Saving Scheme से मिल रहा है उस इंटरेस्ट को आपको आरडी अकाउंट में जमा करवाते जाना है। यानी कि छह सौ दस रुपये आप आरडी अकाउंट में जमा करवाते जाएंगे, यानी कि आपका 60 महीनों में टोटल डिपॉजिट जो है वो हो जाएगा छत्तीस हज़ार छह सौ रुपये। आपको इंटरेस्ट मिला वहां से सैंतीस हज़ार चार सौ रुपये, तो ये आपके पास अलग सेविंग हो गई, इसको आप अलग कर दीजिए। अब जो आरडी अकाउंट है वो आपने छह सौ दस रुपये से जमा करवाया, टोटल आपका जो जमा है वो छत्तीस हज़ार छह सौ हो गया। और जो Post Office के आरडी अकाउंट में आपने छत्तीस हज़ार छह सौ रुपये जमा किए, वहां से आपको इंटरेस्ट मिलेगा पाँच हज़ार नौ सौ सत्रह रुपये। पाँच हज़ार नौ सौ सत्रह रुपये यहाँ से सैंतीस हज़ार रुपये आपका Senior Citizen Saving Scheme से आया। टोटल आपका इंटरेस्ट हो गया 5 सालों में बयालीस हज़ार नौ सौ सत्रह रुपये। यानी कि एक साल का आप इसमें इंटरेस्ट कैलकुलेट करेंगे तो ये साढ़े आठ परसेंट से भी ऊपर का जाता है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको समझ आ गया होगा कैसे आप साढ़े आठ परसेंट का इंटरेस्ट कमा सकते हैं। उसी के साथ साथ जो इन्वेस्ट कर रहे हैं उस पर आपको एटी सी की भी डिडक्शन मिल रही है, और उसी के साथ साथ जो आपको इंटरेस्ट मिल रहा है उस पर भी आपको पचास हज़ार रुपये तक कोई भी टैक्स पे नहीं करना है। और इस Senior Citizen Saving Scheme के क्या रूल होते हैं, क्या रेगुलेशन होती है, कैसे इन्वेस्ट करना है, उसके ऊपर हमने एक डिटेल वीडियो बना रखा है जो आपको यहाँ पर मिल जाएगा। आप इस वीडियो को भी देख सकते हैं। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe करना। मिलते हैं आपसे फिर किसी नए और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा।